अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट। आज जो हम टॉपिक पढ़ने जा रहे हैं वो वही है जो हमारे सामने एक आर्टिकल था डेल्टन का 2013 का, और आर्टिकल का नाम है engaging children in close reading multi modal commentaries and illustration remix. अब इस टॉपिक को जब हम डिस्कस कर रहे हैं तो डेल्टन ने अपने आर्टिकल में एक एक्टिविटी को शेयर किया। एक एक्टिविटी उन्होंने अपने स्टूडेंट की शेयर की है, उसके बाद उन्होंने अगली एक्टिविटी अपनी शेयर की है जो उन्होंने ख़ुद बनाई थी और उसके बाद स्टूडेंट के साथ वर्कआउट की, जिसके अंदर टेक्स्ट भी मौजूद था और टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल भी मौजूद था। सबसे पहले हम डिस्कस करेंगे hyper text commentary and illustration remix activity number one में कैसे इस्तेमाल की गई। डेल्टन ने अपने स्टूडेंट्स को ये एक्टिविटी दी कि वो कोई एक बच्चा ले लें छोटी उम्र का और वो उस बच्चे के साथ आ, एक रीडिंग एक्टिविटी करें जिसके अंदर क्लोज रीडिंग एक्टिविटी हो, जिसमें कोई कोटेशन, कोई एक स्पेसिफिक फ्रेज़ या एक छोटी सी स्टोरी चूज़ की जाए और उसको दो से तीन दफ़ा पढ़ा जाए और पढ़ने के बाद एनालिटिकल रीडिंग जो है उसकी तरफ बच्चे की स्किल्स डेवलप की जाएँ। सो बुनियादी तौर पे उन्होंने अपने स्टूडेंट्स को ये कहा कि वो कोलैबोरेट करें एक बच्चे के साथ और उनके साथ जब वो एक्टिविटी डेवलप करेंगे ये वाली क्लोज रीडिंग की, तो उसके अंदर मल्टी मॉडल रिस्पॉन्सेज भी इस्तेमाल करें, टेक्नोलॉजी को भी इंटीग्रेट करें। अब उनके स्टूडेंट्स ने क्या किया? उनके स्टूडेंट्स ने ये किया कि उन्होंने एक बच्चा लिया और उस बच्चे का नाम दिया रीडिंग बडी, यानी वो दोनों मिल के रीडिंग कर रहे हैं। आ, और रीडिंग बडी के साथ स्टूडेंट्स ने, जो कि डेफिनेटली आपके टीचर्स ही होंगे जो प्री सर्विस ट्रेनिंग में होंगे, उन्होंने कोटेशन कई टीचर्स ने सेलेक्ट की, कई उन्होंने इलस्ट्रेशन सेलेक्ट की और टेक्स्ट सेलेक्ट किया और उसके बाद उन्होंने उसको एक दफ़ा और एक से ज़्यादा दफ़ा बच्चों के साथ मिलके उसको रीड आउट किया केयरफुली, ताकि बच्चे डीप थॉट उसके बारे में डेवलप कर सकें। सेकंड और थर्ड रीडिंग में बच्चे डिफरेंटली अंडरस्टैंड करते हैं टेक्स्ट को, जो वो फर्स्ट रीडिंग में अंडरस्टैंड करते हैं उससे डेफिनेटली सेकंड और थर्ड रीडिंग बेहतर होती है। जब वो बच्चों के साथ ये एक्टिविटी कर रहे थे तो इन स्टूडेंट टीचर्स ने या प्रोस्पेक्टिव टीचर्स ने पावर पॉइंट को इस्तेमाल किया as a multi modal hyper text environment के तौर पे। अब पावर पॉइंट आपके पता है कि हमारे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस का एक बहुत ही कॉमन सॉफ्टवेयर है जो हम सब के लैपटॉप्स में और मोबाइल्स में most of the time available होता है। स्टूडेंट ने क्या किया कि इसका जो हाइपर लिंक बनाया आ, और हाइपर लिंक हर तस्वीर के साथ या जो इम्पोर्टेंट वर्ड्स थे उस पैसेज में या फ्रेज़ में उसके साथ बनाया। जब बच्चे उस हाइपर लिंक को क्लिक करते थे तो हाइपर लिंक के साथ एक और स्लाइड खुल जाती थी या एक और विंडोज़ खुल जाती थी और उसमें उन स्टूडेंट्स के अपने कमेंट्स शामिल होते थे। स्टूडेंट यानी टीचर, स्टूडेंट, प्रोस्पेक्टिव टीचर के अपनी राय शामिल होती थी। आ, वो राय रिटन एक्सप्लेनेशन भी हो सकती थी, आ, उसमें उनके जो पर्सनल कनेक्शंस हैं वो भी इस्तेमाल हो सकते थे कि उन्होंने क्या सोचा, आ, या जो वो उनकी अपनी क्रिटिकल अप्रोचेस भी इस्तेमाल थी।
तो इस तरीके से जब बच्चे हाइपरलिंक को क्लिक करते थे तो उन्हें अपने ही टीचर्स की एक्स्ट्रा थॉट उस पैसेज के बारे में पढ़ने का मौका मिलता था। कुछ केसेस में स्टूडेंट ने ऑडियो रिकॉर्डिंग भी की अपनी थॉट्स की और उसको इंसर्ट किया ग्राफिक में और एक मैसेज के तौर पे। आ, तो बच्चे क्या करते थे, जब उस हाइपरलिंक पे क्लिक करते थे तो इंस्टेड के आगे से कोई और विंडो खुले और एक और सर्च विंडो खुल जाए जिसमें उन्हें अपनी टीचर्स के आइडियाज़ और थॉट्स समझ आए। आ, उसको वो सुन सकते थे अपने टीचर की आवाज़ में कि उनका टीचर क्या सोचता है इस पैसेज, इस पैराग्राफ, इस कोटेशन या इस स्पेसिफिक पॉइंट के बारे में। आ, इसके थ्रू भी बुनियादी तौर पे जो ग्राफिक्स भी उसके अंदर इस्तेमाल की गई, आ, उसके थ्रू मैसेज रीइंफोर्स किया गया। अब आ, जो टीचर्स थे, स्टूडेंट टीचर, प्रोस्पेक्टिव टीचर, उन्होंने क्या चीज़ें यूज़ की बच्चों के साथ टेक्स्ट में? हाइपरलिंक्स बनाए, उसके अंदर अपने कमेंट्स शामिल किए, अपने क्रिटिकल पॉइंट्स शामिल किए। कुछ स्टूडेंट ने अपनी आवाज़ रिकॉर्ड करके उसमें अपनी थॉट्स को शामिल किया। कुछ स्टूडेंट ने अपनी थॉट को आवाज़ और टेक्स्ट के साथ ग्राफिक्स और इलस्ट्रेशन भी उसके अंदर अपने मैसेज में शामिल की। आ, कुछ स्टूडेंट ने कुछ डायलॉग्स ऐड ऑन किए इलस्ट्रेशन के साथ, जिससे पता चल रहा था कि ये इलस्ट्रेशन इस कोटेशन को क्या डिफ़ाइन कर रही हैं। ना सिर्फ आप तस्वीर देखें बल्कि तस्वीर के साथ वर्ड्स में भी पढ़ सकें कि इसका मतलब क्या है। The resulting hyper text were inspiring. जब उन्होंने हाइपर टेक्सटिंग डेवलप की तो वो बहुत ही इंटरेस्टिंग थी और बच्चों की डीपर थिंकिंग डेवलप हुई, एनालिटिकल थिंकिंग डेवलप हुई। उन्होंने सबसे पहले उसके अंदर एक्टिविटी में ये लर्न किया कि बुनियादी तौर पे मेरा टीचर इस इलस्ट्रेशन या इस पैराग्राफ या इस कोटेशन को पढ़ के क्या एक्स्ट्रा सोचता है और कहाँ तक सोच सकता है। आम, और उन्हें अंडरस्टैंडिंग डेवलप हुई और एक फाउंडेशन और मॉडल मिला कि हमें भी कैसे सोचना चाहिए जब हम टेक्स्ट पढ़ते हैं और उसको बार बार पढ़ते हैं। Whether a struggling reader or an avid reader, children become invested in the alternative approaches, uh, exploring text meaning and creatively expressing it with a multimodal hypertext authority, authorizing tools. इसका मतलब ये कि चाहे वो स्ट्रगलिंग रीडर हो या ज़बरदस्त रीडर हो, जब हम टेक्स्ट के साथ टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करते हैं क्लोज रीडिंग में, तो वो रीडिंग कैपेबिलिटीज़ बच्चों की इन्हेंस होती हैं, थिंकिंग कैपेबिलिटी इन्हेंस होती है, बल्कि उनका इंटरेस्ट भी बहुत ही ज़्यादा डेवलप होता है। तो ना सिर्फ वो टेक्स्ट, वो कोटेशन वहाँ मौजूद होता है, बल्कि वो एक इंटरेक्टिव टेक्स्ट और कोटेशन बन जाता है।